नमस्कार दोस्तों, मैं ब्रिज आपका अपने यूट्यूब चैनल कंपटीशन मैथ्स में स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि हम आप जानते हैं कि हम यहां पे Haryana GK Daily Dose कर रहे हैं। इसमें 10 क्वेश्चन 10 मिनट में आपके सामने हैं दोस्तों। ठीक है, जैसे जैसे आप इनकी प्रैक्टिस करेंगे वैसे वैसे आपकी तैयारी बढ़ती चली जाएगी दोस्तों। डेली आप रीड करिए और ये क्वेश्चन कीजिए तो आपको अपना लेवल पता लगता रहेगा दोस्तों। ठीक है, तो मेरे को जो है कमेंट करके ज़रूर बताइए दोस्तों, क्योंकि कमेंट नहीं करेंगे तो मुझे कैसे पता लगेगा कि आप किस लेवल पर चल रहे हैं दोस्तों। ठीक है, आप कितने क्वेश्चन कर पा रहे हैं, तो मैं नेक्स्ट में नेक्स्ट सेशन में और अच्छे क्वेश्चन आपके लिए लेके आऊँगा दोस्तों। ठीक है, तो हमें टाइम को वेस्ट नहीं करते हुए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ठीक है, और जो भी चैनल पर नए हैं अपने भाई, वो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों। तो टाइम को न वेस्ट करते हुए हमें क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन पर आपके सामने क्वेश्चन नंबर वन है, टेन क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा। ठीक है, पहला क्वेश्चन है आपके सामने, हरियाणा में हड़प्पा प्रवृत्ति संस्कृति व चित्रित स्लेटी पात्र सभ्यताओं के लोगों के साथ साथ रहने का सर्वप्रथम प्रमाण कहाँ मिला है? बताओ दोस्तों, कहाँ पे मिला है ये बताओ। सिरसा में, भगवानपुरा, महेंद्रगढ़, नारनौल। बताओ। तो ये इसका आंसर है दोस्तों भगवानपुरा। ये जो भगवानपुरा है इसे बागपुर भी बोला जाता है दोस्तों, इसे बागपुर भी बोला जाता है। ये कुरुक्षेत्र कुरुक्षेत्र जिले के थानेसर में स्थित है दोस्तों। ये भगवानपुरा जो है कुरुक्षेत्र के थानेसर में स्थित है। ठीक है दोस्तों, तो आंसर है इसका बी। आप कंपेयर जरूर करते रहिए क्वेश्चनों के अपने आंसरों को। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं और इसका आंसर है बी, भगवानपुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रदेश में अस्वच्छ व्यवसाय में लगे अनुसूचित जाति के बच्चों के लिए किस स्थान पर छात्रावास है? तो बताओ दोस्तों, अंबाला में है, फरीदाबाद में है, करनाल में या सभी में? जो अस्वच्छ व्यवसाय में लगे हुए हैं, जो कूड़ा ढोने का, मैला ढोने का काम करते हैं दोस्तों, ये उनके बच्चों के लिए कहाँ पे जो है ये जो है छात्रावास बनाया गया है दोस्तों। तो ये अंबाला में भी बना हुआ है दोस्तों, फरीदाबाद में भी है और करनाल में भी है। तो ये इसका आंसर है दोस्तों डी, इसका आंसर है डी। ये सभी में, सभी डिस्ट्रिक्टों में बना हुआ है दोस्तों। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है दोस्तों, औद्योगिक कालीन प्राग हड़प्पा, हड़प्पा परवर्ती हड़प्पा आदि संस्कृतियों के प्रमाण हरियाणा में किस स्थान पर प्राप्त हुए हैं? बताओ दोस्तों, कहाँ पे प्राप्त हुए हैं ये प्रमाण? तो दोस्तों इसका आंसर है बताओ। इसका आंसर है डी, ये मिर्जापुर में भी प्राप्त हुए हैं, सीसवाड़ में भी और बनावली में भी। ठीक है दोस्तों, तो ये जो मिर्जापुर है, ये मिर्जापुर जो है हिसार में है दोस्तों। ठीक है, और सीसवाड़ भी हमारा हिसार में है, और ये जो बनावली है ये भी हमारा हिसार में है दोस्तों। ठीक है, तो ये तीनों हिसार में स्थित है और सभी से ये प्राग हड़प्पा, हड़प्पा प्रवृत्ति, हड़प्पा और संस्कृतियों के प्रमाण प्राप्त हुए हैं दोस्तों। ठीक है, ये हिसार बहुत ही, हिसार में ये जो पुरानी सभ्यता है इसके काफ़ी जो पुराने चीज़ें हैं वे मिली हैं दोस्तों। ठीक है, तो ये हिसार जो है पुरातत्व स्थल है दोस्तों। बनावली तो बहुत ही प्रसिद्ध पुरातत्व स्थल है। ठीक है दोस्तों, तो इसका आंसर है सभी। ये जो मिर्जापुर, सीसवाड़ और बनावली ये तीनों हैं, ये तीनों ही आंसर है इसका, डी आंसर है इसका दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत काल में शताब्दियों पहले हुए आर्यवंशी कुरुओं ने इस प्रदेश में किस युग का प्रारंभ किया था? बताओ दोस्तों, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, मुश्किल है ही नहीं। तो उन्होंने डी कृषि युग का प्रारंभ किया था। कौन से का? कृषि युग का प्रारंभ किया था दोस्तों। महाभारत काल में कृषि युग का प्रारंभ हुआ था दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रसिद्ध चीनी यात्री ह्यूनसांग है, जो प्रसिद्ध चीनी यात्री ह्यूनसांग है था, सांग ने अपनी पुस्तक में हरियाणा के किस नगर के वैभव और समृद्धि का वर्णन किया है? तो बताओ दोस्तों, तो बताओ दोस्तों किस स्थान का उन्होंने जिक्र किया है बताओ। तो उन्होंने स्थानेश्वर, स्थानेश्वर इसको थानेसर बोला जाता है दोस्तों। ये जो अभी थानेसर हो गया है ये कुरुक्षेत्र में, तो ह्यूनसांग ने जो थानेसर स्थान है उसका वर्णन किया है दोस्तों। ठीक है, क्योंकि ये कुरुक्षेत्र में स्थित है और यहाँ पे स्थानेश्वर महादेव का मंदिर भी स्थित है, तो ये काफ़ी प्रसिद्ध स्थान है कुरुक्षेत्र का दोस्तों। ठीक है, तो कुरुक्षेत्र को पावन भूमि माना जाता है हरियाणा की। तो ये स्थानेश्वर कुरुक्षेत्र में स्थित है, जिसका ह्यूनसांग जो चीनी यात्री था जो भारत में आया था उसने वर्णन किया है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सन 1916 में चौधरी छोटूराम ने रोहतक में किस साप्ताहिक संपादन, किस साप्ताहिक का जो पत्रिका थी उसका संपादन किया था? तो ये बिल्कुल आसान क्वेश्चन है दोस्तों, कुछ क्वेश्चन मैंने बिल्कुल आसान डाले हैं आपके लिए, तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, बताइए। तो उन्होंने जाट गजट का, जाट गजट का जो है प्रारंभ किया था, उन्होंने जाट गजट का प्रारंभ किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, श्री फजली हुसैन के साथ मिलकर चौधरी छोटूराम ने पंजाब में यूनियनिस्ट पार्टी की स्थापना कब की थी? बताओ। ये जो फजली हुसैन थे दोस्तों, ये काफ़ी पढ़े लिखे थे, जो टेक्सास यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए थे, ये प्रोफेसर थे, ठीक है। तो इन्होंने चौधरी छोटूराम के साथ मिलकर पंजाब में यूनियनिस्ट पार्टी की स्थापना 1923 में की थी दोस्तों। तो आंसर है दोस्तों बी, 1923 में की थी इन्होंने चौधरी छोटूराम के साथ मिलकर पंजाब में यूनियनिस्ट पार्टी की स्थापना की थी दोस्तों 1923 में, ठीक है। तो ये 1923 में एक पॉलिटिशियन थे फजली हुसैन ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो दोस्तों, हरियाणा राज्य की स्थापना कब हुई थी? ये तो सभी को पता है, ये तो बड़ा ही मैंने वैसे बिल्कुल आसान क्वेश्चन आपके लिए डाल दिया है। तो हरियाणा राज्य की स्थापना 1 नवंबर 1966 को हुई थी दोस्तों। उन्नीस सौ पचानवे में भारत सरकार द्वारा गठित राज्य पुनर्गठन आयोग ने किन दो स्थानों को हरियाणा क्षेत्र में शामिल करने की सिफारिश की थी? उन्नीस सौ पचानवे में जो राज्य गठन पुनर्गठन हुआ था उसमें कौन से दो स्थानों को हरियाणा में शामिल किया गया था दोस्तों, बताओ। तो इसमें आंसर आएगा दोस्तों डी, महेंद्रगढ़ और जींद को शामिल किया गया था दोस्तों। महेंद्रगढ़ और जींद को उन्नीस सौ पचानवे में शामिल किया गया था दोस्तों, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है हमारे सामने, क्वेश्चन नंबर 10। 24 मार्च 1967 को हरियाणा के प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री का नाम बताइए। बिल्कुल आसान है दोस्तों, बताओ। आंसर है दोस्तों ए, राव वीरेंद्र सिंह। कौन है? राव वीरेंद्र सिंह, ठीक है। तो ये आपके सामने मैंने 10 क्वेश्चन जो थे काफ़ी अच्छे क्वेश्चन थे, एग्ज़ाम लेवल के क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूँ दोस्तों। तो चैनल के साथ जुड़े रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कीजिए, ठीक है। मैं डेली डोज में 9 से 10 के बीच में आपको ये वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ दोस्तों। वैसे 9 बजे ही नौ, नौ बजे के करीब मैं आपको ये वीडियो डेली प्रोवाइड कर देता हूँ दोस्तों, ठीक है। तो आप चैनल से जुड़े रहिए और कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताएं कि आपने किस कितने क्वेश्चन ठीक किए हैं दोस्तों, ठीक है। ये आपके सामने जो है जो आंसर है उनकी लिस्ट है, ठीक है। तो इसको कम से कम भी 2 बार ज़रूर देखें, क्योंकि आपको जो प्रैक्टिस है वो एक बारी अच्छे से हो जाएगी दोस्तों, ठीक है। तो ये आंसर्स हैं आपके सामने, ठीक है दोस्तों, तो कल मिलते हैं डेली डोज में पार्ट 4 में। ठीक है, ये आज हमने पार्ट 3 किया, तो कल पार्ट 4 में मिलते हैं दोस्तों। मैं डेली आपको ये क्वेश्चन कराऊंगा दोस्तों। पार्ट 5 के बाद मैं 2 पार्ट आपको कंप्यूटर के कराऊंगा, जिसमें 20-20 क्वेश्चन कंप्यूटर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो होंगे, क्योंकि Haryana Police और Gram Sachiv में 10 नंबर का कंप्यूटर आता है, तो जो अच्छे क्वेश्चन होंगे, अच्छे लेवल के क्वेश्चन, तो कंप्यूटर भी साथ के साथ पढ़ते रहिए आप। जो कंप्यूटर के अच्छे लेवल के क्वेश्चन होंगे वे मैं आपको कराऊंगा दोस्तों। ठीक है, तो उसमें मैं 20-20 क्वेश्चन आपके लिए लेके आऊँगा दोस्तों। ठीक है, वो, अ, वीक में हम 2 ही सेशन रखेंगे। ठीक है, तो डेली डोज तो हम चलाएंगे ही, उसमें डेली डोज हमारा चलता रहेगा। ठीक है, उसके साथ ही कंप्यूटर के 2 पार्ट भी हमें करेंगे दोस्तों। ठीक है, वीक में 2 पार्ट हमें ज़रूर करेंगे दोस्तों। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं दोस्तों। ओके, तब तक के लिए नमस्कार।